नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar. डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है। न्यूज बुलेटिन के स्पॉन्सर हैं आरके ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक, बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। नप चुनाव के लिए बक्सर में छह और चौसा में तीन ने किया नामांकन। युवाओं को टीसीएस देगी प्रशिक्षण, उन्नीस तक कर सकते हैं आवेदन। नवानगर में डीएम ने लगाया जनता दरबार, पहुंचे 103 मामले। निजी जमीन में बना दी थी सड़क, हाईकोर्ट के आदेश पर हटा अतिक्रमण। एमपी हाई स्कूल में प्रारंभ हुआ नवनियुक्त पंचायत सचिवों का प्रशिक्षण। छत तोड़कर दुकान में लाखों रुपए की चोरी, प्राथमिकी दर्ज। हथियार के साथ पकड़ा गया शातिर अपराधी, भेजा गया जेल। अभी तक डुमरांव नगर परिषद चुनाव पर अनिश्चितता बरकरार। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं एल सोली, चर्च मार्केट पुरानी कचहरी के सामने कपड़ों की खरीद पर मिल रही आकर्षक छूट।
कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर।
अब खबरों की चर्चा विस्तार से। नगर परिषद चुनाव के लिए बक्सर अनुमंडल मुख्यालय में नामांकन का सिलसिला चल रहा है। बीते दिन 15 सितंबर तक कुल आठ लोगों ने नामांकन किया है। हालांकि गुरुवार को छह लोगों ने नामांकन किया, दो इससे पहले बुधवार को हुए थे। ताज़ा जानकारी के अनुसार वार्ड नंबर चार से रंजन देवी, तेरह से सलीम अंसारी, अठारह से सोगरा बेगम और बुन्नी खातून, तीस से संगीता सिंह, इकतालीस से सुधाकर पाठक जासो, इन लोगों ने नामांकन किया है। आप यहाँ कुछ उम्मीदवारों की तस्वीर देख रहे हैं जो बीते दिन गुरुवार को नामांकन करने अनुमंडल मुख्यालय पहुंचे थे। अनुमंडल कार्यालय में ही डीसीएलआर का कार्यालय है, जहां चौसा नगर पंचायत के लिए नॉमिनेशन हो रहा है। ताज़ा जानकारी के अनुसार गुरुवार को चौसा नगर पंचायत के लिए भी तीन लोगों ने नामांकन किया, जिसमें मुख्य पार्षद के लिए मधु देवी, वार्ड सात एवं वार्ड छह से भी एक एक उम्मीदवार ने नामांकन किया। बुलेटिन की दूसरी प्रमुख सुर्खी है, टाटा समूह की कंपनी टीसीएस अपने वेलफेयर कार्यक्रम के तहत युवाओं को रोजगार से जुड़ा प्रशिक्षण देगी। इसके लिए एक दूसरा बैच वहाँ रोजगार कार्यालय जो चरित्रवन में आईटीआई के पास स्थित है, वहाँ प्रारंभ किया जाएगा। वैसे युवक जिनकी उम्र 28 वर्ष से कम है, उन्होंने स्नातक की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली है अथवा अंतिम वर्ष में है, वे उन्नीस सितंबर तक नियोजन कार्यालय में आवेदन कर सकते हैं। यह कार्यालय चरित्रवन में स्थित है। बुलेटिन की तीसरी प्रमुख सुर्खी है, नवानगर प्रखंड मुख्यालय पर जिलाधिकारी अमन समीर ने बीते दिन जनता दरबार लगाया। इस दौरान कुल 103 मामले पहुंचे, जिनमें सर्वाधिक भू राजस्व अथवा भूमि विवाद से जुड़े थे। जिलाधिकारी ने लोगों की फरियाद सुनी। इस दौरान पांच लोगों को बासगीत पर्चा भी दिया गया। जिलाधिकारी अमन समीर के साथ डीडीसी महेंद्र पाल, अपर समाहर्ता प्रीतेश्वर प्रसाद समेत तमाम अधिकारी मौजूद थे। डीएम वहां स्थानीय प्रतिनिधियों से भी मिले। साथ ही आंगनबाड़ी योजना, वृक्षारोपण योजना, जिसे आप जल जीवन हरियाली का भी हिस्सा कह सकते हैं, ऐसी योजनाओं में भी उन्होंने पौधे लगाए तथा बच्चों को अन्नप्राशन कराकर आंगनबाड़ी की योजनाओं का शुभारंभ किया। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, निजी जमीन पर सड़क बनाए दी गई थी। यह मामला सिमरी प्रखंड के बड़का राजपुर गांव का है। हाईकोर्ट में संबंधित पक्ष ने इसको लेकर शिकायत दायर की थी। उच्च न्यायालय के निर्देश पर सदर एस डुमरांव एसडीओ पंकज कुमार सदलबल वहां पहुंचे थे। इस दौरान जब यह मामला हाई कोर्ट पहुंचा तब जाकर के उस अतिक्रमण को हटाया गया, जहां निजी जमीन में ही ईंट सोलिंग कर सड़क बना दी गई थी। बगैर अनुमति के इस तरह का खेल जिले में कई जगह चल रहा है। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, एमपी हाई स्कूल में नवनियुक्त पंचायत सचिवों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। जिलाधिकारी अमन समीर ने बीते दिन गुरुवार को इसकी शुरुआत की। 15 से 28 तक हाल ही में चयनित हुए लगभग तिरालीस पंचायत सचिव जो ग्राम पंचायतों में कार्य संभालेंगे, उन्हें उन्मुखी का उन्मुखीकरण कार्यक्रम के तहत कार्य एवं दायित्वों के बारे में जानकारी दी जा रही है। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, डुमरांव थाना क्षेत्र के राजा राजगोला रोड में बुधवार की रात चोरों ने दुकान की छत तोड़कर तीन लाख रुपए नगद एवं दस हजार से अधिक रुपए का कीमती सामान चोरी कर लिया है। यह घटना राजगोला रोड के न्यू मार्केट में हुई है। दुकानदार संतोष केसरी जब गुरुवार को अपनी दुकान खोलने पहुंचे तो वे नज़ारा देखकर दंग रह गए। उन्होंने इसकी सूचना डुमरांव थाने को दी। मौके पर थानाध्यक्ष जांच करने के लिए पहुंचे। उन्होंने देखा कि सुर्खी चूने की दीवार को छत के रास्ते तोड़कर चोर दाखिल हुए हैं। मौके पर डुमरांव के डीएसपी भी जांच करने गए थे। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, हथियार के साथ पकड़ा गया शातिर अपराधी। इसका नाम दया सागर राम है, जो राजपुर गांव का रहने वाला है। इसे राजपुर की पुलिस ने बुधवार को तियरा बाजार से गिरफ्तार किया था। हालांकि सूत्रों की माने तो इसके पास से एक देसी तमंचा, पांच जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं। इसका एक और साथी है जो गारा थाना कुचला जिला कैमूर का रहने वाला है। इस मामले में पुलिस कुछ छिपा भी रही है। सदर डीएसपी गोरखराम ने बीते दिन पत्रकार वार्ता के दौरान सिर्फ इतना बताया कि दयासागर तियरा से पकड़ा गया है और उसका एक साथी जिसकी तलाश जारी है वह फरार है। अब चलते चलते आपको बुलेटिन की आठवीं सुर्खी से अवगत करा दें। डुमरांव नगर परिषद के चुनाव का मामला अभी उलझा हुआ है। हालांकि आज 16 सितंबर की तारीख है और जिन जगहों पर दूसरे चरण का मतदान होना है उनकी नामांकन प्रक्रिया भी आज से प्रारंभ हो जाएगी। उम्मीद जताई जा रही थी, थी जताई जा रही थी दूसरे चरण से पहले डुमरांव नगर परिषद की तिथि घोषित हो जाएगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। इसी के साथ इटाढ़ी नगर पंचायत का मामला भी लटका हुआ है। फिलहाल जिले में बक्सर नगर परिषद, चौसा एवं ब्रह्मपुर नगर पंचायत के चुनाव का कार्य चल रहा है। आज के बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं Buxar Khabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।